Hello friends, I am Nisha Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। तो आज निशा की रसोई में बहुत ही हेल्दी और टेस्टी शिवरात्रि स्पेशल खीर लेकर आई हूँ, जो कि मखाने से बनाएँगे, मखाने की खीर, और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने बादाम ले लिए हैं और मखाने ले लिए हैं। मखाने यहाँ पे दो कटोरी करीब लिया है मैंने, और ड्राई फ्रूट्स और कोई भी ले सकते हैं, वो आपके ऊपर चॉइस के ऊपर है। अगर आपके पास है और आप पसंद करते हो तो ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे जैसे बादाम लिए हैं, आप और कोई भी ले सकते हो, या बादाम, काजू, पिस्ता, किशमिश, ये सारे ड्राई फ्रूट्स आप ले सकते हैं। लेकिन मेन हमारा मखाना रहेगा। और यहाँ पे देखिए गैस पे रख ली कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे एक चम्मच देसी घी और मखानों को डालकर हमें करारे होने तक रोस्ट करना है। चलाते रहेंगे कंटिन्यू लो फ्लेम पे और इसे हमें एकदम करारे होने तक भूनना है। इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और करारे हो जाएँगे तो खीर बहुत अच्छी लगती है। और इसमें अगर जो भी सिमपन आ जाता है ना वो भी ख़त्म हो जाता है और स्वाद भी बहुत बढ़िया आता है। करारे करके ही हमें इसको यूज़ करना है। तो यहाँ पे देखिए मखानों का कलर चेंज होने लगा है, अच्छे से इसे भून लेना है। आप इसे किसी भी व्रत में, पूजा पाठ में बना सकते हैं। और कुछ भी कभी भी मीठा खाना है तो फटाफट ये चावल की खीर की जगह ये खीर भी बनाइएगा, बहुत अच्छी लगती है। लड्डू गोपाल को आपको भोग लगाना है तो ये खीर आप बनाकर भोग लगा सकते हैं। फटाफट बनने वाली खीर है फ्रेंड्स, तो इसे बनाइएगा ज़रूर। और इसमें बहुत ही हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है मखाना, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, हमारी हड्डियों को मजबूत रखता है। इसमें कैल्शियम बहुत मात्रा में होती है जो हमारी हड्डियों को मजबूत रखते हैं। जो पेन होते हैं ना, जो ठंड के टाइम पे या जो कोई हवा चलती है तो उस टाइम पे उभरते हैं, तो उससे भी हमारी रक्षा करता है मखाने। और थायराइड के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है मखाने। शुगर के मरीज़ और थायराइड के मरीज़ के लिए ना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो मखाने देख लिया, चेक कर लिया, करारे हो गए हैं। तो आधे मखाने हम खड़े रखेंगे, आधों को हम पीस लेंगे। तो पीसने के साथ साथ इसमें हमें डालनी है इलायची। तो यहाँ पे देखिए पाँच इलायची ले लिए, क्योंकि मेरे पास अभी इलायची पाउडर नहीं है तो मैं साथ में ही इसको पीस लूँगी, जिससे कि मखानों के साथ ईज़िली ये पिस जाएंगे। और यहाँ पे 12 से 15 का बादाम ले लिए हैं और 12-15 बादाम रख देंगे, जिसे हम टुकड़ों करके डालेंगे और 12-15 बादाम हम पीस कर डालेंगे। कढ़ाई में एक लीटर दूध ले लिया है, तो आप देख सकते हो एक लीटर दूध ले लिया है। अब यहाँ पे हम गैस ऑन कर लेंगे और दूध को गर्म कर लेंगे। ये पहले से बॉयल दूध है।
फुल क्रीम। आप दूध की क्वांटिटी अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम और ज़्यादा भी, उसी हिसाब से ड्राई फ्रूट्स एडजस्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए हल्की हल्की मलाई जमने लगी है, हल्का हल्का दूध गर्म हो गया है। अब इसी जगह हम डाल देंगे जो ये खड़े मखाने हैं ना, ये डाल देंगे कि जल्दी से ये सॉफ्ट हो जाएंगे दूध में। अगर आपको खड़े मखाने पसंद नहीं है तो आप यहाँ पे बिल्कुल पाउडर बना के भी डाल सकते हैं या दरदरा भी कर सकते हैं। तो ये देखिए कुछ मैं यहाँ पे पीस कर डालूँगी, कुछ खड़े हैं कुछ पिसे हुए हैं। पिसे वाले से ये खीर हमारी थोड़ी गाढ़ी होने लगेगी और जो खड़े हैं वो मुंह में आते हैं खाने के टाइम पे तो बहुत अच्छे लगते हैं। और बादाम जो मैंने पीसा है और जो मखाने पीसे हैं ना, उससे दूध गाढ़ा होने लगेगा तो बहुत स्वादिष्ट खीर लगती है। खुशबू भी बहुत अच्छी आने लगी है। इलायची जब दूध में पड़ जाता है तो इस तरह से चलाते हुए से हमें दो से तीन मिनट पकाना है। तो बस इस तरह से कंटिन्यू चलाते रहेंगे कि जब हमारी खीर थोड़ी थिक दिखने लगे इतनी देर तक। और फ्रेंड्स, ड्राई फ्रूट्स की कई खीर मेरी चैनल पर है, आप बना सकते हो। और साबूदाने की खिचड़ी है, साबूदाने की खीर है, बहुत सारी रेसिपी हैं व्रत वाली जो आप मेरे चैनल से देख के बना सकते हैं, जो शिवरात्रि व्रत या फिर किसी भी व्रत में खाया जा सकता है। तो यहाँ देखिए जो हमने बारह पंद्रह बादाम रखे थे ना, उन्हें भी मैंने यहाँ पर कूट के डाल रही हूँ। आप कट करके डाल सकते हो, मैंने हल्का हल्का इन्हें क्रश कर दिया है और उसको डाल देंगे। जब वो पक जाते हैं और मुंह में आते हैं खाते समय तो बहुत अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक डाल के एक कटोरी करीब चीनी डालूंगी। मिठास अपने हिसाब से कम ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। तो एक कटोरी चीनी परफेक्ट है क्योंकि ये ज़्यादा मीठी खीर नहीं अच्छी लगेगी, उस हिसाब से एक कटोरी खीर एक कटोरी चीनी परफेक्ट है। तो अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। पाँच चम्मच है एक कटोरी में। तो इस तरह से डालकर अब इसे मीडियम फ्लेम चलाते जाएंगे फ्रेंड्स। तो इस तरह से हमारी खीर गाढ़ी होती जाएगी। साइड साइड में जो लगा है उसे हम साइड में निकालते जाएंगे। और ये देखिए खीर का कलर और रंगत बदल गई है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो ये हमारी खीर लगभग तैयार हो गई है। आप चाहें तो इससे गाढ़ा भी कर सकते हैं, लेकिन अगर ये ठंडी होती है तो ये खुद पे खुद गाढ़ी हो जाती है। तो इस तरह से ही मैं बंद करूँगी अब इसको। तो यहाँ पे देखिए मैंने गैस बंद कर दिया है। अब इसे हम एक बाउल में सर्व कर लेंगे।
तो बहुत ही फटाफट बनने वाली खीर है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक बाउल में इसको शिफ्ट कर लिया है। तो ये गर्मा गर्म कुछ खाने का मन है मीठा और बाहर से नहीं ला सकते या फिर इतना टाइम नहीं है कि अब बनाइए तो मखाने की ये खीर ज़रूर बनाइएगा, जो हेल्दी भी होती है, टेस्टी भी होती है और जो गर्भवती स्त्री होती हैं उनको डिलीवरी के बाद आप इस तरह से मखाने की खीर बना के दे सकते हैं, जो कि उनकी हड्डियों को मज़बूत रखेगी और जो थकान होती है उसे दूर करती है। इस ड्राई फ्रूट की खीर को ज़रूर आप बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट है और व्रत में बनाइए, बहुत ही हेल्थफुल होती है और पूरा दिन पेट भरा भरा सा लगेगा और बहुत ही स्वादिष्ट है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं या फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching this video. Bye bye friends.